Hello my dear aspirants, R K sir engineers adda के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर सभी एस्पिरेंट्स का स्वागत करते हैं। ये आपकी क्लास मैकेनिकल की है और उस टॉपिक की है ज़्यादातर से जो लोग नहीं पढ़ते हैं और यहाँ से क्वेश्चंस आ जाता है एस्पिरेंट्स तो आपके क्वेश्चन छूट जाते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे होंगे टाइटल में भी बिल्कुल क्लियर है कि आज हम जो क्वेश्चंस करने वाले हैं वो आपका limit fit and tolerance के। तो एक बहुत ही बेहतरीन सेशन आप लोगों के लिए लेकर के आ चुका हूं। तो गाइज आप लोग फ्री में हैं, पढ़ते हैं चाहे पेड कंटेंट पढ़ते हैं। आज का क्वेश्चंस आप लोगों को थोड़ा सा चैलेंजिंग रहेगा, लेकिन आज का क्वेश्चंस अगर limit fit and tolerance पे कर दोगे तो मुझे लगता है आप लोगों का बहुत कुछ भला होने वाला है। तो इसीलिए मैं आप सभी विद्यार्थियों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि जितना जल्दी हो सके उतना फास्ट आने की कोशिश करिएगा सेशंस में, क्योंकि सेशन आपके लिए है तो आप भी टाइम से आ जाइए, मेरी यही गुजारिश है। और आप लोगों से मैं आप, अ, बहुत गुजब विनम्र निवेदन करूंगा कि जल्दी जल्दी सारे एस्पिरेंट्स अपने दोस्तों तक शेयर करिए। और ये मेरा लेक्चर एक तीर से आ, तीन निशाने वाली बात हो जाएगी दोस्तों, एक चीज याद रखिएगा, है ना। तो अनिल बेटा एग्जामिनेशन का डेट UPRVUNL का बहुत जल्दी आ जाएगा आप लोगों के बीच में एक सरप्राइज बन करके। तो कोशिश करिए आप लोग बेहतरीन से बेहतरीन प्रैक्टिस करने की कोशिश करिएगा दोस्तों। एक बार मुझे थम्स अप कर दें, सारे एस्पिरेंट्स मेरी आवाज को सुन पा रहे हैं कि नहीं, तो सो that आपकी इस क्लास को शुरू किया जाए विदाउट वेस्टिंग योर टाइम, है ना। थम्स अप करिएगा दोस्तों। और एक इंपॉर्टेंट सूचना यह भी है दोस्तों, UPPSC Polytechnic lecturer का 4 अक्टूबर से आज एप्लीकेशंस पे बैच शुरू हो गया है, टेक्निकल नॉन टेक्निकल दोनों का। तो जिन लोगों को भाई ज्वाइन करना है जल्दी से वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है दोस्तों। और एक चीज याद रखिएगा, आप Y201 code use करके ये मैकेनिकल का बैच ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे से आपको 78% ऑफ मिलेगा दोस्तों, एक चीज याद रखिएगा। अराउंड 2600 रुपए का ये बैच पड़ रहा है। तो जितना जल्दी हो सके ज्वाइन करो। आज की क्लास जो मिस हुई है वो आपको रिकॉर्डेड मिल जाएगा मेरे प्यारे एस्पिरेंट्स, एक चीज याद रखिएगा। आज की जो क्लास हुई है रिकॉर्डेड आपको मिल जाएगा, मैं आपको बार बार बोलूंगा दोस्तों, ठीक है। चलो अब बाकी एनएचपीसी की तैयारी करने वाले बच्चे 13 तारीख से एनएचपीसी का बैच है, वो भी 2100 रुपये में मात्र आपको दिया जा रहा है, एक चीज याद रखिएगा। तो फटाफट एनएचपीसी की जाकर प्रिपरेशन करने वाले बच्चे NHpc mechanical का बैच ज्वाइन कर सकते हैं, कोड यूज कर लीजिएगा Y201, आपको 2100 में मिल जाएगा। प्रिंस कुमार बेटा हेलो, कैसे हैं आप लोग? शुरू किया जाए सेशंस को, शुरू किया जाए सेशंस को, एक बार सारे लोग बता दें, शुरू करते हैं सेशंस को, भगवान का नाम लेकर के शुरू कर, कर दें, है ना। चौहान साहब सिविल की भी क्लासेस आपकी 7 बजे चलेगी, सिविल और मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल सारे ब्रांच के बच्चे 7 बजे मेरे से जरूर मिलेगा। चलिए पहला क्वेश्चन लगाते हैं दोस्तों, है ना। चलो पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ गया। द अलाउंसेस, मतलब limit fit tolerance में अलाउंसेस क्या होता है? The term allowances in the limit and fit usually what? चलिए तो minimum clearance between the shaft and pole, और maximum clearance between the shaft and hole, difference of basic size, मतलब maximum and minimum size of the hole. Gautam बेटा गुड इवनिंग, गुड इवनिंग सारे लोगों को गुड इवनिंग भाई, गौरव, गौतम, विजय और सीमा, अवधेश, अनिल और अन, कुमार साहब, अवधेश कुमार, गौरव, आ, सारे लोगों को नमस्कार भाई। जल्दी से चौहान साहब कोर्स कहाँ से लें, फिर या कोर्स कहाँ से लें, अड्डा टू फोर सेवन की वेबसाइट से ले लो यार जल्दी से जा करके। तो गाइस सबसे पहले जल्दी से जितना जल्दी हो सके क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा। सात बजे भी क्लास आपकी यूट्यूब पे हुई होगी, सात बजे वाली क्लास भी यूट्यूब पे, जल्दी से सारे लोग क्वेश्चंस का पार्टिसिपेट करें प्लीज। देवेंद्र पाल बेटा अड्डा टू फोर सेवन के ऑफिशियल ऐप से ले लो यार जाकर के। तो बहुत अच्छा, राजेश कुमार ने यहाँ पे सबसे पहले सही जवाब दिया। भैया राजेश को थम्सअप किया जाए। देखो भैया ज्यादातर से अगर बेस्ट आंसर की बात किया जाए तो अलाउंसेस जो होता है, या तो देखो दो चीजें होता है, बेसिक हमारा साइज जो होल का होता है और बेसिक साइज जो शाफ्ट का होता है, उन दोनों के डिफरेंस को हम अलाउंसेस बोलते हैं। अलाउंसेस के लिए दो मेटिंग पार्ट का होना बहुत जरूरी है दोस्तों। अलाउंसेस के लिए दोस्तों याद रखिएगा दो मेटिंग पार्ट का होना बहुत जरूरी है। एक हमारा क्या होना चाहिए, होल होना चाहिए, दूसरा हमारा क्या होना चाहिए, शाफ्ट होना चाहिए। तो दोनों के बेसिक साइज का डिफरेंस ले लो और अलाउंसेस पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव होता है। सामान्यतः अगर अलाउंसेस की बात किया जाए तो हमारा मिनिमम क्लियरेंस बिटवीन द क्या आपका क्या होल एंड क्या शाफ्ट, तो यहाँ पे minimum clearance between the hole and shaft, तो ये जो हमारा होता है मिनिमम क्लियरेंस वही हमारा, और यही मिनिमम क्लियरेंस आपका सी मिनिमम कहलाता है दोस्तों, मतलब मिनिमम क्लियरेंस ही आपका अलाउंसेस कहलाता है बच्चे। राज बहुत आसान है यार, राजवीर सिंह बेटा बहुत आसान है का ये चीज, बहुत ज्यादा रॉकेट साइंस नहीं है, मैं आपको बता रहा हूं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन के जवाब दीजिएगा प्लीज, है ना, एक सेकंड रुकिएगा, ठीक है। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा सर, फटाफट सारे लोग नेक्स्ट क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा जल्दी से। Which of the following is the correct way of designating the fit, मतलब fit को limit Fit Tolerance में कौन सा हमारा करेक्ट वे है डेजिग्नेशन करने का, ये आपका क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि fit का जो करेक्ट रिप्रेजेंटेशन होता है वो क्या होता है। जल्दी से सारे लोग जवाब दीजिएगा। मैं आप सभी लोगों से जानना चाहता हूं कि इस क्वेश्चन का जवाब सबसे पहले क्या देगा। विकास, गौरव, विजय, अंशित वर्मा, व्योम, सीमा और गौरव, बहुत सारे लोगों ने सही जवाब दिया है। तो गाइस आप एक्सपेक्ट करते हैं इस क्वेश्चन का जवाब सारे लोग दीजिएगा फटाफट। राजेश कुमार, राजवीर सिंह, सीमा। अब ये देखते हैं क्वेश्चंस आप लोगों में से सबसे पहले कौन जवाब देता है, किसमें देखेंगे कितना है दम, देखेंगे हम। तो गाइस क्वेश्चंस का जवाब देने में कोई कमी नहीं होना चाहिए, मेरे टॉपर्स आप लोग तुरंत जवाब दे सकते हैं। तो गाइज यहां पे एक चीज याद रखिएगा, राइट आंसर मेरे प्यारे स्टूडेंट्स बहुत अच्छा, C is the right answer, बिल्कुल सही जवाब आप लोगों ने दिया, C is the right answer. अगर हम बात करें fit, तो fit आपका होल एंड शाफ्ट के बीच की असेंबली होती है, तो इसमें हमारा आपका बेसिक साइज भी होना चाहिए, और आपका tolerance ग्रेड आपका होल का भी होना चाहिए, शाफ्ट का भी होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे एक चीज याद रखिएगा, अगर हमारा जैसे कि ये 50 एच सेवन जी सेवन है तो इसमें 50 क्या रिप्रेजेंट करता है, बेसिक साइज, मतलब जो साइज आपकी ड्राइंग में मेंशन है मेरे प्यारे बच्चे। फिर उसके बाद यहाँ पे आई टी सेवन, जैसे एच सेवन मतलब आई टी सेवन है, क्या है, tolerance grade of the hole and tolerance grade of the shaft, मतलब ये आपको बताता है दोस्तों tolerance grade of the hole, और इस स्मॉल जी सेवन बताता है दोस्तों tolerance grade of the shaft. तो दोस्तों यहाँ पे जो करेक्ट रिप्रेजेंटेशन है, एक चीज याद रखिएगा, एक चीज याद रखिएगा मेरे प्यारे एस्पिरेंट्स, तो option number C is the right answer, option number C is the right answer मेरे प्यारे एस्पिरेंट्स, है ना। एक चीज याद रखिएगा, तो बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चंस आप लोगों को पता चल गया। तो गाइस ये चीज याद रखिएगा अरविंद, है ना। चलो शानदार शानदार शानदार। तो प-, ये क्वेश्चंस आप लोगों को समझ में आ गया कौन चीज क्या बताता है, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा, ठीक है। तो आपको tolerance जो fit का जो डेजिग्नेशन होता है क्लियर हो गया गाइस। तो आप लोग बताइएगा, आगे बढ़ें। चलो नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं गाइस। आप लोग प्लीज शेयर करिएगा यार अपने दोस्तों तक, प्लीज जितना ज्यादा हो सके शेयर करने की कोशिश करिएगा प्लीज, है ना। चलो, drill hold on honed holes could be designated by the following grade respectively. तो आप लोगों को जवाब देना है, बड़ा ही एक अच्छा खूबसूरत क्वेश्चन है। हाँ बिल्कुल ले सकते हैं मेरे प्यारे एस्पिरेंट, डिप्लोमा वाले भी। अब एक बात बताओ, limit fit tolerance क्या डिप्लोमा में नहीं आता है? क्या limit fit tolerance डिप्लोमा में नहीं आता है? ऐसी बात करते हैं अरविंद बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा प्लीज, है ना। मैं आप लोगों से एक्सपेक्ट करता हूं कि यार फटाफट जवाब दें, क्वेश्चंस में पार्टिसिपेट करो यार। आप डिप्लोमा सिविल मैकेनिकल सिविल बात की नहीं है, बात यह है कि क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। अब ये देखते हैं इस क्वेश्चंस का सबसे पहले सही जवाब कौन देगा। तो आप लोगों को इसमें पता होना चाहिए, नीतीश वर्मा ने सबसे पहले जवाब दिया। और वाह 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 गाइज, आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि फटाफट जवाब दीजिएगा। गुड इवनिंग बेटा मधु, मधु गुड इवनिंग यार। Rahul Kumar Gupta, I am not sure कि आपका एग्जामिनेशन कब होगा, लेकिन इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा जरा बताइएगा, सी हो जाएगा। होनिंग में देखो, होनिंग का जो होता है दोस्तों, एक से ज्यादा रखिएगा, ग्रेड जो होता है कैपिटल एच एट और स्मॉल एच सिक्स, ये दोनों जो हो, ग्रेड होते हैं, ये देखो आपको रिमेंबर करना पड़ेगा दोस्तों। अलग-अलग प्रोसेस के लिए जो ग्रेडिंग दी गई है वो आपको थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा। तो इसका राइट आंसर मेरे प्यारे बच्चे कैपिटल एच एट और स्मॉल एच सिक्स होगा। बहुत सारे एस्पिरेंट्स डी दे रहे थे, बट आपका आंसर जो हो जाएगा, मैं आपको डिटेल बता दूंगा, चिंता मत करो, एक मैं स्लाइड दिखा दूंगा किस ग्रेड के लिए कौन सा हमारा, मतलब कि किस एप्लीकेशंस के लिए कौन सा ग्रेड यूज करते हैं, ये आपको थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा एस्पिरेंट्स, एक चीज याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस, चलिए देखो नेक्स्ट, अब ये भी थोड़ा सा फैक्ट वाला क्वेश्चन है। ISA tolerance system, international standard association tolerance system में following number of qualities of tolerance and grade fit respectively, आपको बताना है दोस्तों, ये आपको बताना है कि इंटरनेशनल हमारा एसोसिएशन ऑफ इंटर, जल्दी से सारे लोग इस क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, है ना। क्वेश्चंस एंड एनटीपीसी का क्वेश्चंस का जवाब दो फिर बताऊंगा, क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा फिर बताऊंगा दोस्तों। प्रीति शर्मा भाई जल्दी से सारे लोग क्वेश्चंस में पार्टिसिपेट करो प्लीज, जितना ज्यादा हो सके सेशंस को शेयर करिएगा across your friend my dear aspirants. Vishwajeet ने बताया सोलह इक्कीस, बहुत अच्छा यार Vishwajeet Bharti, I am the big भाई, सारे लोग बताइएगा। अर्पणा, अर्पणा ने भी बताया, अरविंद ने भी बताया, बहुत, मदन ने भी बताया, बहुत अच्छा यार। बाकी लोग भी पार्टिसिपेट करें। अरे भाई क्यों कम संख्या कम नहीं होना चाहिए मेरे दोस्त, सही हो या गलत इसका राइट आंसर दोस्तों एक चीज याद रखिएगा, अगर हम बात करें tolerance की बात तो 16 और, अ, ग्रेड की बात करें तो 21, बाद में इसको 25 भी किया गया दोस्तों इंटरनेशनल सिस्टम में, बाद में, बाद में हमारा कितना किया गया है 25 को, अ, 21 को 25 भी किया गया आईटी, ठीक, ठीक है। और चलो शानदार शानदार शानदार, गजब की बात है, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत अच्छा आप लोगों ने सही जवाब दिया, डेफिनेटली आप लोगों का सही जवाब है। Next question, in the limit and fit system basic shaft क्या होता है? देखो बेसिक शाफ्ट क्या होता है, जल्दी से जवाब देने की कोशिश करेगा, फटाफट जवाब देगा। Limit एंड fit सिस्टम में बेसिक शाफ्ट क्या होता है? Lower deviation is zero, upper deviation is zero, standard tolerance is zero, minimum clearance zero. ये मैं क्वेश्चंस आप सभी लोगों से एक्सपेक्ट करता हूं कि मेरे सारे टॉपर्स इस क्वेश्चंस का जवाब देंगे, मेरे सारे टॉपर्स इस क्वेश्चंस का जवाब देंगे। मुझे ऐसा लगता है इस क्वेश्चंस का जवाब मेरे सारे टॉपर्स देंगे। विश्वजीत भारती, अभिषेक वर्मा, सारे लोग जवाब दे रहे हैं, लेकिन मुझे सही जवाब का इंतजार है दोस्तों, सही जवाब का इंतजार है, एक चीज याद रखिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे अपर डेविएशन आपका क्या हो जाएगा जरा बताइएगा। शाफ्ट का हमारा अपर डेविएशन जीरो हो जाएगा दोस्तों, शाफ्ट का जो हमारा अपर डेविएशन होगा, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं आप लोगों के, ये देखिएगा बहुत अच्छा। ये देखो मेरे प्यारे बच्चे, ये हमारा अगर शाफ्ट होता है तो ये याद रखिएगा, ये हमारा शाफ्ट का लोअर डेविएशन होता है और ये हमारा शाफ्ट का अपर डेविएशन होता है। तो अगर हमारा यही अपर डेविएशन की वैल्यू अगर हमारी शाफ्ट की कितनी आ जाए जीरो, तो याद रखिएगा वो हमारा बेसिक शाफ्ट हो जाएगा। बेसिक शाफ्ट का मतलब तब लाइक that ये आपकी, ये हमारा बेसिक हो जाएगा और शाफ्ट ये हो जाएगा।
तो इस शाफ्ट में सिर्फ लोअर डेविएशन रह पाएगा, अपर डेविएशन की वैल्यू जीरो हो जाएगी दोस्तों। बहुत अच्छा, शानदार शानदार। और आपका यदि मैं बात करूं मेरी प्यारे एस्पिरेंट्स, अगर मैं आपका बात करूं, यही होल के लिए करेगा, अगर हमारा होल के लिए करेगा तो होल में आपका लोअर, लोअर डेविएशन आपका जीरो होता है। होल के लिए एक चीज याद रखिएगा एस्पिरेंट्स, लोअर डेविएशन की वैल्यू कितनी होती है, जीरो होती है। ये बात अगर आप लोगों को समझ में आ गया तो एक बार मुझे बताइएगा, सभी लोग थम्स अप करें, हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्योंकि देखो यही क्वेश्चंस आप वो क्वेश्चंस करके कभी सजेशन नहीं दे पाओगे। अच्छा एक बात मैं पते की करूं, अब एक बात मैं पते की करूं, अगर आप सुनना चाहो तो बता दो, सुनना चाहो तो बता दूं, बहुत पते की बात करूंगा, आप सभी लोगों के लिए सीरियसली ये बात दिल पे लेना चाहिए दोस्तों, क्योंकि देखो जो मेरे मन में है मैं बोल दूंगा, आपकी इच्छा आप अगर अमल करो तो हम बोल दें भाई, मन की बात बोल देंगे दोस्तों, जो कहना चाहो तो कह दीजिए। देखो बच्चे एक बात ध्यान देना एस्पिरेंट्स, आप यदि आज के दौर में सजेशन लेना चाहते हैं, आज के दौर में अगर आप सजेशन लेना चाहते हैं तो याद रखना उन क्वेश्चन से आपका सजेशन नहीं होगा जो आपको आता है आसानी से। जो आपको आता है आसानी से उन क्वेश्चन से लिख करके दे दो, सिलेक्शन नहीं होना है। जो क्वेश्चंस आपको आसानी से आ जाए उन क्वेश्चनों से आपका सिलेक्शन नहीं होगा। आप जहां कहो वहां लिख के दे देता हूं। सिलेक्शन उन क्वेश्चन से होगा जो आपको चैलेंजिंग लगे, जो आपको प्रॉब्लम क्रिएट करे, जहां पे आपको दिमाग लगाना पड़े, जहां पे आपको मेहनत करना पड़े। अगर वो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहे हैं डेफिनेटली आप दोस्तों क्या लीडर बनोगे, आप भीड़ से अलग निकल जाओगे। वरना जो क्वेश्चंस आपको आसानी से आएगा उससे सिर्फ और सिर्फ भीड़ का हिस्सा बनोगे दोस्तों। अगर आप मेरी बात से सहमत हैं तो बोलिएगा यस, वरना नो दोस्तों। देखो मैं यहाँ पे, यहाँ पे एक चीज दिखा दूं दोस्तों, ये देखो, देखो दोस्तों कैपिटल एच सेवन और कैपिटल एच सिक्स दोनों ही हमारे क्या हैं जरा बताइएगा। ये कैपिटल एच सेवन और स्मॉल एच सिक्स दोनों ही, देखो कैपिटल एच सेवन जो है आपका बेसिक होल है, स्मॉल एच सिक्स क्या है, बेसिक शाफ्ट है दोस्तों, याद रखिएगा basic shaft. Capital H six का लोअर डेविएशन जीरो है और स्मॉल एच सिक्स का अपर डेविएशन जीरो है दोस्तों। अपर डेविएशन मेरी प्यारे एस्पिरेंट्स जीरो है, एक चीज याद रखिएगा, जो है वो मैं बोलूंगा, बाकी आपकी इच्छा दोस्तों, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा दोस्तों। Surface roughness of the drawing is represented by, आप लोगों को जवाब दीजिएगा दोस्तों, आप लोगों को बताना है दोस्तों surface roughness of the drawing is represented by. Guys आप लोग फटाफट वीडियोस को जितना ज्यादा हो सके इतना आप लोग शेयर करने की कोशिश करिएगा प्लीज, है ना, जल्दी से सारे लोग, ठीक है।
चलो फटाफट जवाब देने की कोशिश करेगा गाइज। आप लोग फटाफट वीडियोस को शेयर करके मैकेनिकल के परिवार की संख्या बढ़ाओ यार, मजा आता है जब अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करते हैं। तो ये क्वेश्चंस का जवाब तो मुझे लग रहा सारे स्टूडेंट्स देंगे। बहुत अच्छा लगा यार, गजब, आप लोगों ने एकदम एक सुर में जवाब दिया। ये बड़ा मेरे लिए बहुत ऑनेस्ट, ईमानदारी की बात कहूँ, बहुत अच्छा लगता है, है ना। तो दोस्तों यहाँ पे सरफेस रफनेस को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, ट्रायंगल से। एक चीज याद रखिएगा, इसमें अगर ए यहाँ पे लिखा है, डी यहाँ पे लिखा है, ई यहाँ पे लिखा है, तो मशीनिंग अलाउंसेस को ई से रिप्रेजेंट करते हैं और डी को हमारा डायरेक्शन ऑफ ले रिप्रेजेंट करते हैं और ए को दोस्तों रफनेस वैल्यू को रिप्रेजेंट किया जाता है। यहाँ पे जो होता है रफनेस वैल्यू होता है और यहाँ पे सैम्पलिंग लेंथ होता है दोस्तों, और यहाँ पे हमारा प्रोडक्शन मेथड, ट्रीटमेंट और कोटिंग। तो ये जो ट्रायंगल में इस तरह का रिप्रेजेंटेशन होता है मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, उसमें हर डायमेंशन क्या-क्या बताता है वो सारा आपको यहाँ पे सिंबॉलिक तरीके से लिख दिया गया है। बेसिकली मशीनिंग के सिंबल जो होते हैं A B C D E, तो ये क्या बताते हैं ये आपको मैंने सारी चीजें लिख दिया है। आपसे पूछे ई क्या बताता है, मशीनिंग अलाउंसेस को, डी क्या बताता है, डायरेक्शन ऑफ ले को बताता है, और ए क्या बताता है, सरफेस रफनेस वैल्यू बताता है, बी हमारा प्रोडक्शन के मेथड की ट्रीटमेंट बताता है, सी हमारा सैंपलिंग लेंथ बताता है। दोस्तों ये याद रखने की कोशिश करिएगा, पेपर में एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है दोस्तों। तो चलो शानदार, नेक्स्ट क्वेश्चन, IT seven के लिए दोस्तों वैल्यू ऑफ tolerance इक्वल कितना होगा? IT seven के लिए tolerance की वैल्यू कितनी होगी? मुझे एक्सपेक्ट करता हूं कि ये सारे लोग क्वेश्चंस का जवाब देंगे। एटलीस्ट आज के वीडियो में अगर आपको नहीं भी आता है ना, आप एक बार मन से इसको देख लो, ताकि इस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में आए तो आपको छोड़ना नहीं है भाई। आपको आज के क्वेश्चंस को क्या करना है कि यह समझना है कि अगर इस तरह के क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में आएगा तो नहीं छोड़ना है दोस्तों। प्रियम कुमार, तो एक्चुअल में क्या करते हैं, जब मशीनिंग वशीनिंग करते हैं ना तो एक टेक्सचर्स बनता है दोस्तों, टेक्सचर्स बनता है और टेक्सचर्स के डायरेक्शंस को हम लोग ये बोलते हैं, ठीक है। तो गाइस इस क्वेश्चन का जवाब सारे लोग दे सकते हैं, मुझे ऐसा लगता है दे सकते हैं यार, है ना। बिल्कुल बहुत अच्छा। सचिन, सोनी, मदन, सीमा और भारत पंडित, विजय प्रकाश, प्रीति शर्मा, अरविंद, मेरे सारे स्टूडेंट्स एक सुर में जवाब दे रहे हैं। अच्छा लग रहा है आप लोग क्वेश्चंस में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, है ना, बहुत अच्छा, शानदार भाई। देखो I T seven के लिए sixteen I is the right answer. I T seven के लिए कितना होता है दोस्तों जरा बताइएगा। Sixteen I is the right answer मेरे प्यारे बच्चे, है ना, बहुत अच्छा, शानदार शानदार। आगे बढ़ा जाए, बताइएगा दोस्तों।
बहुत अच्छा, शानदार सर। चलो देखो दोस्तों, यहाँ पे आपको अगर मैं बात करूं I T six के लिए टेन आई होता है, I T seven के लिए सिक्सटीन आई, I T eight के लिए twenty five I, I T nine के लिए आपका कितना हो जाएगा जरा बताइएगा, ट्वेंटी फोर आई। ऐसे आप मुझे बता सकते हैं अभी प्रेजेंट में tolerance कितनी है, tolerance के ग्रेड कित-, tolerance कितनी है, टोटल tolerance कितनी है आप जरा बता सकते हैं अभी टोटल। कुछ इंपॉर्टेंट मैंने लिख दिया, लेकिन आप मुझे बता सकते हो टोटल tolerance की संख्या कितनी है, जरा बताइएगा प्लीज, है ना। तो गाइस फटाफट वीडियोस को शेयर करिएगा मैक्सिमम लोगों तक प्लीज। हैं दोस्तों, मुझे लग रहा है टोटल जो हो जाएंगे दोस्तों अठारह हो जाएगा। टोटल हमारा कितना हो जाएगा मेरे प्यारे एस्पिरेंट्स, अठारह। और टोटल ग्रेड कितने हो जाएंगे दोस्तों, टोटल ग्रेड कितने हो जाएंगे, फंडामेंटल डेविएशंस कितने हो जाएंगे, मतलब फंडामेंटल डेविएशन कितने हो जाएंगे मेरे प्यारे बच्चे, फंडामेंटल डेविएशन कितने हो जाएंगे अभी राइट नाउ, फंडामेंटल डेविएशन कितने हैं मेरे प्यारे एस्पिरेंट्स, बहुत अच्छा शानदार। फंडामेंटल डेविएशन कितने हो जाएंगे, ट्वेंटी फाइव, है ना। बहुत अच्छा लगा, मतलब आप लोग क्वेश्चंस का जवाब जब देते हो तो मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगता है दोस्तों। तो चलो ठीक है, बहुत अच्छा, आगे बढ़ते हैं राम राम की तरफ, है ना। चलो मुझे आप लोगों के कमेंट भी देखना पड़ता है यार कि हमारा कौन सा होनहार छात्र इस समय आगे की तरफ बढ़ रहा है, कौन पीछे जा रहा है। दसवां, in the tolerance specification twenty five D six the D represent, आपको बताना ट्वेंटी फाइव डी सिक्स में डी क्या रिप्रेजेंट करता है, जरा जवाब देने की कोशिश करिएगा फटाफट। सारे लोग डी को क्या बोलते हैं देखते हैं। सबसे पहले क्वेश्चंस का जवाब कौन देता है, है ना। जल्दी से जवाब दीजिएगा मेरे सारे मैकेनिकल के टॉपर्स। गाइज ये समय आपका है, आप कैसे इसको जीतना चाहते हैं ये आपको डिसाइड करना है दोस्तों, है ना। तो इस क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा दोस्तों फटाफट, है ना। तो दोस्तों यहाँ पे जो डी सिक्स बताता है, डी बताता है ग्रेड tolerance को बताता है। डी हमारा क्या बताता है दोस्तों, ग्रेड tolerance को, जो कि option number A is the right answer दोस्तों। लोअर डेविएशन का कोई मतलब नहीं है, ट्वेंटी फाइव हमारा बेसिक साइज को बताता है दोस्तों। डी सिक्स जो होता है आपका सिक्स आपके tolerance के बताता है, और हमारा ठीक है। चलो next, the difference between the higher limit and lower limit of the size is known as, मतलब बेसिक साइज का, बेसिक साइज का, बेसिक साइज का upper limit minus lower limit का डिफरेंस क्या कहलाएगा, जरा जवाब दो। हाँ चलो, अभिषेक वर्मा, नरेंद्र दीक्षित, आपका अपने परिवार में स्वागत है भाई नरेंद्र। आधे दिल से भी जुड़ोगे तो भी जोड़ दूंगा मैं यार, आप लोगों को जोड़ने में कोई बुराई नहीं है दोस्तों, बस आपकी भलाई होती रहे इसी में मेरी भलाई है दोस्तों, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, बड़ा अच्छा है ये तो बेसिक चीज़ है यार, tolerance होगा, tolerance is the right answer बिल्कुल। अच्छा बताओ, बताओ अलाउंसेस कब होगा, तुम लोग ये बताओ अलाउंसेस कब होगा, अलाउंसेस कब होगा जरा बताओ पहले तो। चलो अलाउंसेस भी हो सकता है क्या, अगर मैं आपको बोलूं अलाउंसेस भी हो सकता है क्या, एस्पिरेंट्स बताने की कोशिश करिएगा, अलाउंसेस भी हो सकता है क्या, आप लोग बताइएगा, है ना। बहुत अच्छा, सचिन सोनी, सारे लोग, अमित नागर, सारे लोगों ने सही जवाब दिया, बिल्कुल। पल्लवी ने भी जवाब दिया, अच्छा लगा। आप लोग क्वेश्चंस का जवाब देते रहिए, बस मुझे यही मेरे लिए बहुत बड़ी बात है, है ना। विजय प्रकाश बताओ यार, है ना। तो दोस्तों यहाँ पे देखो, जब हमारी बेसिक साइज की डिफरेंस या बात किया जाए, अगर जैसे कि ट्वेंटी फाइव एच और पंद्रह स्मॉल एच है, तो ये जो बेसिक साइज का जो डिफरेंसेस होगा होल एंड tolerance के बीच, होल एंड शाफ्ट के बीच में, वो हमारा क्या हो जाएगा, अलाउंसेस हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलो, ओहो, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, 15 नंबर का क्वेश्चन है ना। तो आपको यहाँ पे मेरे प्यारे बच्चे, जो आपका यूनिट tolerance है आई, जो आपका यूनिट tolerance आई है वो हमारा इसमें डी क्या है, कैपिटल डी क्या है, जवाब देने की कोशिश करेगा। यूनिट tolerance मेरे प्यारे स्टूडेंट्स जो आई है उसमें कैपिटल डी क्या होगा। बहुत अच्छा, शानदार, है ना। चलो बहुत अच्छा कर रहे हो आप लोग, ऐसे ही बस करते चलो। आपके लिए देखिए सिलेक्शन की चाबी कुछ इन्हीं सारे सब्जेक्टों की वजह से फंसता होगा, मैं आप लोगों को बता रहा हूं। अच्छा एक बात बताओ, आप लोगों को क्या लगता है आपको प्रोडक्शन परेशान करता है कि नहीं, एक बार मुझे बताइएगा सारे लोग, है ना। बहुत अच्छा यार, राज राजवीर, प्रीति, मदन, पल्लवी, अब अभिमन्यु, नरेंद्र दीक्षित, मेरे भाई नरेंद्र दीक्षित, देखो मैं ज़्यादा बात नहीं करूंगा अभी यार, मेरे नंबर पे फ़ोन कर लेना भाई दोस्त, बस मैसेज करके पहले फ़ोन कर लेना nine five eight two seven three four six five four, ठीक है, बस इतना ही, है ना। तो गाइज इसका राइट आंसर बिल्कुल यहाँ पे option number D is the right answer. Geometric mean, step diameter का आपका ज्योमेट्रिक मीन होता है, अंडर रूट हमारा स्टेप डायमीटर का D one into D two होता है। बिल्कुल सही जवाब है दोस्तों। नहीं आधा नहीं दो, ठीक है। तो गाइज इस क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा फटाफट, सारे एस्पिरेंट्स इस क्वेश्चन का जवाब देने की कोशिश करें। तो बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर मेरे प्यारे बच्चे, आपका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, अब आपको I T eight के लिए बताना है tolerance ग्रेड की वैल्यू, सर नहीं, ठीक है। चलो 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 नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा please, everyone give the right answer. आप नेक्स्ट क्वेश्चंस आई, मैं एक्सपेक्ट करता हूं सारे मेरे टॉपर्स आप लोग क्वेश्चंस का जवाब दे देंगे। विश्वजीत भारती, मिथिलेश, सचिन सोनी और अभिषेक वर्मा, इस सारे लोग क्वेश्चंस का जवाब दे रहे हैं। बिल्कुल सही जवाब है दोस्तों, I T eight के लिए आपका 25 आई होगा। आने वाले समय में दोस्तों क्वेश्चंस थोड़ा सा टफ होगा, आप लोग रेडी हो एक बार मुझे बता दो मेरा चैलेंज स्वीकार करने के लिए। सारे एस्पिरेंट्स बता दें आने वाले समय में क्वेश्चंस का लेवल थोड़ा सा टफ होगा।
अवशेष प्रताप सिंह, बिल्कुल यहाँ पे I T eight के लिए twenty five E, twenty five I होता है दोस्तों, राइट। अच्छा एक बात बताओ, चलो ठीक है, next, tolerance are specified, tolerance are specified by, जरा बताइएगा, to obtain the desired fit as it is possible to manufacture size exactly to have proper allowances to obtain the high accuracy, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा please, everyone give the right answer of next questions. मैं आप लोगों से एक्सपेक्ट एक्सपेक्ट करता हूं, जल्दी जवाब दीजिएगा दोस्तों। आप इस क्वेश्चंस का आंसर सही लोग दे रहे हैं, बिल्कुल अच्छा लगा, सारे लोगों का सही जवाब हो रहा है, है ना, अच्छा लग रहा है, चलो बहुत अच्छा। ये क्वेश्चंस में दम नहीं है दोस्तों, हम tolerance इसीलिए देते हैं ताकि जब हमारा एग्जैक्ट साइज नहीं बन पाता है तो हम tolerance देने की कोशिश करते हैं दोस्तों, है ना। Next, expressing a dimension as इतना आपको बताना है दोस्तों। जैसे आपका ये बेसिक साइज है, बेसिक साइज के ऊपर अगर हमारा हमने tolerance दिया है तो ये हमारा अप यूनिलेटरल tolerance tolerance हो जाए, या हमारा बेसिक साइज के नीचे के साइड में हमने tolerance दिया है तो हमारा ये बाई यूनिलेटरल है, और ये भी हमारा यूनिलेटरल ही है दोस्तों, और ये भी हमारा यूनिलेटरल ही है। लेकिन अगर हम मतलब कि लाइक इस तरह से हमारा tolerance है बेसिक साइज के, तो हम इसको बाइलेटरल बोलते हैं। और ये देख लीजिए हमारा 25 बेसिक साइज हमारा 25.3 प्लस आपको 0.05 माइनस 0.05 ये है, तो यहाँ पे आपका ये बाइलेटरल tolerance हो जाएगा। कैसा हो जाएगा मेरे प्यारे एस्पिरेंट्स? बाइलेटरल, है ना। आपको इसका क्या हो जाएगा? बाइलेटरल tolerance हो जाएगा। दोस्तों हम यूट्यूब पे क्वेश्चंस के हेल्प से थ्योरी कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं। ओहो, नेक्स्ट का आपको क्वेश्चंस बताना है दोस्तों। एक शाफ्ट ऑफ डायमेंशन आपको इतना है दोस्तों, आपको बताना है फंडामेंटल डेविएशन एंड tolerance. ये क्वेश्चंस है, आपको बताना है फंडामेंटल डेविएशन एंड tolerance. बड़ी अच्छी क्लास है दोस्तों। तो आपको बताना है एक शाफ्ट है पहली बात, और इसके डायमेंशंस आपको अपर limit लोअर limit इस तरह से दिए हुए हैं, तो आपको बताना है इसमें आपको फंडामेंटल डेविएशन क्या होगा और tolerance क्या होगा। बड़ा ही एक मतलब खूबसूरत क्वेश्चंस है, और मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि सारे लोग क्वेश्चंस का जवाब दें, और मैं आप सभी लोगों की कमेंट देख भी रहा हूं। इनफैक्ट मैं आप सभी लोगों के कमेंट देख भी रहा हूं सर। आप प्रशांत बहुत जल्दी आ जाएगा आप लोगों के सामने, चिंता मत करो, बहुत जल्दी आ जाएगा। ऐसे भी आपको भी पता है आरके सर तो सबसे पहले अपडेट देते हैं अगर कोई ऑफिशियल अपडेट आता है। यार मैं आप लोगों से चाहता हूँ सभी लोग जोर लगा के सही जवाब दें यार, सारे लोग जोर लगा करके सही जवाब दें, सारे टॉपर्स एक बार मिल जाएंगे तो दे देंगे सही जवाब। ओ अभिमन्यु सिंह का सही आया। बहुत आसान क्वेश्चन है, मैं आपको बताऊं ये क्वेश्चन बहुत आसान है। मैं इसके कॉन्सेप्ट को समझाऊं आपको, आप कहो तो मैं इसके कॉन्सेप्ट को समझाऊं।
मैं कहिए तो आपको इसका पूरा कॉन्सेप्ट समझा दूं, आप इस तरह के क्वेश्चंस आसानी से कर दोगे। गौतम बेनस, बहुत अच्छा, शानदार शानदार, सारे लोग गलत जवाब दे रहे हैं, मैं आपको समझाता हूं। देखो देखो पहले ये देखो basic size, this is the basic size आप चलो ठीक है। तो सवाल ये है कि बेसिक साइज ये हमारा शाफ्ट और होल के लिए this is the basic size, right. अब यहां पे देखो इसकी जो अगर हम बात करेंगे मैक्सिमम साइज की बात करेंगे तो 35 माइनस पॉइंट जीरो नाइन शाफ्ट की हमारी मैक्सिमम साइज हो गई, मतलब upper limit of the shaft हो गया। फिर हमारा मिनिमम limit की बात करेंगे तो आपका पॉइंट जीरो टू फाइव, ये हमारा शाफ्ट की लोअर limit हो जाएगी, मतलब लोअर साइज हो जाएगी। तो ये लाइक दैट कुछ इस तरह से बनेगा, आपको मैं बता रहा हूं। ये शाफ्ट की हमारी tolerance हो जाएगी दोस्तों, ये हमारी शाफ्ट की tolerance हो जाएगी। जो limit हमारा सबसे नजदीक होगा, जो limit हमारा बेसिक साइज के सबसे नजदीक होगा, तो ये हमारा फंडामेंटल डेविएशन हो जाएगा। यहां से इसकी ये डिस्टेंस हमारी फंडामेंटल डेविएशन होगी। तो मुझे लग रहा है कि ये वाला हमारा जो होगा, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि ये वाला डिस्टेंस जो होगा पॉइंट जीरो नाइन होगा, वो भी मतलब जब आप करोगे तो माइनस में है ना, माइनस में। बाकी ये इन दोनों का जो डिफरेंस होगा, इन दोनों का जो डिफरेंस होगा आप जब करोगे तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आप जब डिफरेंस लेने की कोशिश करोगे, दोनों की साइज का जो डिफरेंस लेने की कोशिश करोगे, मतलब अपर limit और लोअर limit का जो डिफरेंस लेने की कोशिश करोगे, तो आई फील दैट कि आपका point zero six one six आएगा। ये आप दोनों की डिफरेंस लेने की कोशिश करिएगा दोस्तों। तो बड़ा आसान क्वेश्चन है, आप लोगों ने थोड़ा सा ध्यान नहीं दिया, मैं आपको बता रहा हूं, नहीं वरना कर देते आप। तो आप एक चीज याद रखिएगा, ये डिस्टेंस जो होगा माइनस में पॉइंट जीरो जीरो नाइन होगा। आप करने की कोशिश करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि फंडामेंटल डेविएशन जो भी होता है वो आपका मतलब कि एक्चुअल साइज, एक्चुअल साइज माइनस जो हमारा मतलब कि बेसिक साइज के सबसे नजदीक है, मतलब ये समझ जाओ कि जो limit हमारी सबसे नजदीक है, जो limit हमारी सबसे नजदीक है उसकी साइज ये वाली माइनस हमारा क्या पैंतीस, तो आपका ही हो जाएगा 35 माइनस पॉइंट जीरो जीरो नाइन माइनस पैंतीस। तो जब आप ऐसा करोगे तो आपका ये हो जाएगा, और अपर limit और लोअर limit का डिफरेंस लोगे तो पॉइंट जीरो सिक्स फाइव आ जाएगा। तो कितना आसान क्वेश्चन था, आप लोगों ने अपने हाथ से जाने दिया, ये मुझे बड़ा दुख है। ठीक है, चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा फ्रेंड्स। आपको बताना है ये जो है आपको किस तरह के ग्रेड को बताता है, मतलब आपको बताना है थोड़ा सा, मतलब कि आपको आइडिया होना चाहिए, मतलब राइट। मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों को जवाब तो देना चाहिए इस क्वेश्चंस का। आई फील पर्सनली दैट किस तरह का है जरा बताने की कोशिश करिएगा। मुझे ऐसा वाह गजब मजा आ गया भाई, मतलब मुझे ऐसा लगा कि मतलब कभी-कभी ऐसा लगता है कि मेरे एस्पिरेंट बहुत होनहार हैं। आप बताइए सर, मेरा सही था, अंशित का सही था बिल्कुल। ये देखो यहाँ पे क्लियरेंस fit दिखा है। अच्छा आपने कैसे डिसाइड किया कि ये आपका क्लियरेंस fit है? आ, आप बताइएगा twenty H seven G six small G six से आपने कैसे डिसाइड किया कि क्लियरेंस fit है, आप लोग बताइएगा। दोस्तों UP Polytechnic Lecturer का आज से ही बैच शुरू हो गया है, तो जो जो एस्पिरेंट्स आपके सारे टेक्निकल और नॉन टेक्निकल सब्जेक्ट पे अच्छी कमांड बनाना चाहते हैं, डोंट वेस्ट योर टाइम. आप नहीं प्रिपरेशंस करोगे उससे अच्छा है कि आप प्रिपरेशंस कर लो। बहुत कम पैसे में एप्लीकेशंस पे आपको सारे कॉन्सेप्ट दे रहे हैं, तो आप लोगों को उसका ज़्यादा मतलब कि मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों को ज़्यादा सोचना नहीं चाहिए, आप लोगों को तुरंत जा कर के ज्वाइन कर लेना चाहिए। बिल्कुल हमारा, हाँ देखो ट्वेंटी एच सेवन और यहाँ पे जो जी सिक्स है उससे आप लोगों ने डिसाइड किया होगा, उससे आपने डिसाइड किया होगा दोस्तों कि जी सिक्स जो हमारा शाफ्ट है जिसकी साइज हमारी होल की साइज से कम होगी, क्योंकि यहाँ पे सेवन है और ये हमारा सिक्स है दोस्तों। हाँ होल की साइज बड़ी है इसीलिए आपका एच सेवन है, तो होल की साइज बड़ी है और आपका बाकी छोटी है दोस्तों। बहुत अच्छा, चलो surface plate is use to measure, आप लोग बताइएगा सरफेस प्लेट क्यों होता है मेजर, जरा बताइएगा दोस्तों, है ना। सरफेस प्लेट का काम क्या है फटाफट बताने की कोशिश करिएगा दोस्तों, है ना। कोशिश करिए आप लोग क्वेश्चंस का जवाब देने की। अंकित होगा यार, ऐसी बात नहीं है, एप्लीकेशंस में होगा, क्यों नहीं होगा। हाँ इसका कुमार साहब इसका टेबल होता है दोस्तों, हाँ इसका टेबल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चंस की जवाब दीजिएगा, कोशिश करिएगा। सारे एस्पिरेंट्स यार एक बार मतलब मैं आप लोगों से गुजारिश यही करूंगा कि आप लोग सेशंस में बने रहो, रोज आइए, आप लोगों को ऐसे ऐसे क्वेश्चंस कराऊंगा ना कि एक चीज याद रखिएगा, आपका पेपर में एक एक क्वेश्चंस फंस जाएगा दोस्तों। तो ये देखो surface roughness, surface plate is use to measure the flatness is the right answer, option number A is the right answer दोस्तों, है ना। जैसा नाम है यार, surface plate is use to measure, देखने देखने में कुछ ऐसा होता है माइक्रोसॉफ्ट बॉन्ड, तो बेसिकली किसी जैसे ये हमारी एक सरफेस प्लेट है, तो surface plate provide the precision reference for the inspection of gauging, checking accuracy, layout, making the marking purpose is DC. Basically किसी सरफेस की फ्लैटनेस वगैरह को चेक करना है तो आप इस पर रख दो, और बाकी आप दोनों के बीच में अगर गैप है तो वो फ्लैट नहीं है, ऊपर नीचे है तो फ्लैट नहीं है, तो बेसिकली आपका यही सरफेस प्लेट होगा दोस्तों, ठीक है। नहीं भाई सूरज आज हुई है क्लास, ऐसी बात ना करो यार, क्लास तो हुई है आज एप्लीकेशंस पे, ठीक है। भी ब्लॉक आर यूज फॉर, आपको बताना है वी ब्लॉक क्यों यूज किया जाता है, जरा जवाब दीजिएगा। वी ब्लॉक का काम क्या है, जवाब देने की कोशिश करिएगा सर।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा। भी ब्लॉक का काम क्या है, फटाफट बताइएगा। हाँ, भी ब्लॉक का काम क्या है, तो यहाँ पे देखते हैं सबसे पहले। अच्छा चलो मैं आप लोगों को पिक्चर दिखा देता हूँ फिर आप। दीपक सिसोदिया ने जवाब दिया, मदन ने जवाब दिया। अरे गाइस आप लोग फटाफट बताएं यार, पार्टिसिपेट करें सेशंस में, सेशन आपका परिवार आपका है, तो जल्दी से जवाब देने की कोशिश करिएगा, है ना। चलो बहुत अच्छा, शानदार। वी ब्लॉक जो होता है दोस्तों, to hold the cylindrical piece, cylindrical piece को होल्ड करने के लिए आपको वी ब्लॉक का यूज किया जाता है, जो देखने में कुछ इस तरह का होता है। तो आप मुझे बताओ इस तरह के ब्लॉक में ये आपका वी ब्लॉक हो गया है। अच्छा कोई मुझे बताएगा ये टोटल एंगल कितना होगा इसका? इस तरह के आपको, मतलब मैं आपको दिखाऊं तो आपको ये बोल सकते हो कि वी ब्लॉक हमारा इस तरह की एक सिलेंड्रिकल पीस है, उसको अच्छे से होल्ड करने के लिए हम वी ब्लॉक का प्रॉपर तरीके से क्या करते हैं, यूज करते हैं। एस्पिरेंट्स एक से साथ रखिएगा। सवाल मेरा यह है कि इन दोनों के बीच का एंगल कितना होगा। सवाल मेरा यह है दोस्तों कि इन दोनों के बीच का एंगल कितना होगा। मेरा सवाल नेक्स्ट है, मैं नेक्स्ट स्टेप में जाके देखता हूँ दोस्तों, है ना। थोड़ा सा मैं आगे बढ़ता हूँ हमेशा, लेकिन दुर्भाग्य है कि किसी ने सही जवाब नहीं दिया, मैं आपको बता रहा हूँ, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा प्लीज। बट इसका जनरल एंगल मैं आपको बता दूं 90 डिग्री होता है। जनरल एंगल दोस्तों 90 डिग्री होता है। जैसे the include angle of the V block, next question आ ही गया आपके सामने। इंक्लूड एंगल जो वी ब्लॉक का होता है वो कितना होता है, इंक्लूड एंगल वी ब्लॉक का कितना होता है जरा बताइएगा। अमित भारती, सारे लोग जवाब तो दे रहे हैं लेकिन सही जवाब नहीं है, इसको याद रखना है आपको, है ना। आपको इसको याद रखना है कि भाई इतना होता है। और भाई सभी लोग एक बार सेशंस को लाइक कर देंगे तो 100 का आंकड़ा पार हो जाएगा लाइक का। जितने बच्चे लाइव हैं अगर उतने लाइक कर देंगे तो 100 का आंकड़ा पार हो जाएगा, मैं आपको बता दूं। ईमानदारी दिखाओ, सेशन को लाइक करो, ये मेरी गुजारिश है आप लोगों से। तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर 90 डिग्री हो जाएगा। भी ब्लॉक का जो इंक्लूड एंगल होता है सामान्यतः 90 डिग्री होता है दोस्तों, ठीक है। Next question, next, a straight edge is used to following purpose. एक सीधी जो एज एक इंस्ट्रूमेंट्स होता है वो किस लिए यूज होता है? To check the straightness of the part, to check the flatness of the part, to measure the roundness of the part, to check the parallelism of the part. आप लोगों को क्वेश्चंस पता। हालांकि कुछ ऑप्शंस तो ऐसे, चौथा तो ऐसे ही नहीं होगा दोस्तों। एक स्ट्रेट एज आपका पैरेललिज्म को नहीं मेजर कर सकता, ये हमारा नहीं होगा तो ये नहीं होगा। आप टू मेजर द राउंडनेस, अरे भाई स्ट्रेट एज है तो राउंडनेस भी नहीं मेजर कर सकता, इस तरह की चीजें नहीं मेजर कर सकती। To check the flatness of the part, to check the straightness of the part, option number, sorry flatness भी नहीं कहेगा, उसके लिए तो दूसरा होता है, आई एम वेरी सॉरी बच्चे, फ्लैटनेस तो यूज नहीं हो सकता, तो यहाँ पे राइट आंसर मेरे प्यारे बच्चे option number B is the right answer दोस्तों, option number B is the right answer. ये देखो आपको बनावट इस तरह से होती है। तो बेसिकली हमारा राउंडनेस को मेजर कर सकता है और हमारा स्ट्रेटनेस को मेजर कर सकता है, ये आपको दिख रहा है यहाँ पे, एक चीज याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर एस्पिरेंट्स एक चीज याद रखिएगा, सिविल इंजीनियरिंग की क्लास आप सभी लोगों के लिए छह बजे क्लास चलती है, साथ साथ मेरी क्लास सिविल के बच्चे के लिए, मैकेनिकल के लिए, इलेक्ट्रिकल के लिए सात बजे चल रही है। जबरदस्त लेक्चर आप लोगों के लिए दे रहा हूं इंडियन पॉलिटी का, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए, ठीक है। तो ये चीज याद रखिएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा। अब ये क्वेश्चंस का जवाब बड़े आसानी से दीजिएगा, मुझे लगता है आप लोग सही जवाब दे देंगे। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा। एस्पिरेंट्स मैं आप लोगों को बार बार बोलूंगा, UP Polytechnic Lecturer का बैच आज से शुरू हुआ है, तो डोंट वेस्ट योर टाइम। जो लोग अपने कॉन्सेप्ट को बहुत नॉमिनल अमाउंट में कंप्लीट करना चाहते हैं अच्छे से, प्लीज़ आप लोग मतलब कि ज्वाइन करिए मेरे साथ एप्लीकेशंस पे बारह बजे की क्लास, है ना। देखो भाई पहला तो सही है लग रहा है, कोई बुराई तो नहीं है। Vernier, vernier caliper is use to measure both inside and outside measurement, ये भी सही है भाई। माइक्रोमीटर यूज मोर एक्यूरेट, ये भी बिल्कुल सही है। अब engineers rule is use to measure the angular moment measurement, ये बिल्कुल नहीं होगा। चौथा बिल्कुल नहीं होगा भाई, इंजीनियर्स रूल का कोई मतलब नहीं है दोस्तों। एंगुलर मेजर करने के लिए कंपास वगैरह तमाम तरह के और सारे हमारे आते हैं। तो चौथा गलत, चौथा गलत हो गया तो ये गलत हो गया, और यहाँ पे पहला दूसरा सही है, इसका मतलब option number B is the right answer दोस्तों। Option number B is the right answer दोस्तों। ऑप्शन नंबर जो बी हो जाएगा वो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा दोस्तों। तो ये एक अपने आप पे एक अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग ऐसे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिएगा। हाँ दिया राठौर बेटा यूपी आरबीएन में आएगा। ये देखिए आपको बर्नियर कैलिपर्स है जिसमें आपको, अच्छा आप लोग कमेंट्स में बर्नियर कैलिपर्स का लीस्ट काउंट बताना जरा, बर्नियर कैलिपर्स का लीस्ट काउंट आप लोग बताना दोस्तों प्लीज। बर्नियर कैलिपर्स का लीस्ट काउंट आप लोगों को बताना है। चलिए फटाफट वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा बर्नियर कैलिपर्स का लीस्ट काउंट, है ना। देखो भाई आंसर एक आना चाहिए, अलग अलग नहीं आना चाहिए। देखो मुझे बड़ा तकलीफ है।
चलो मैं नहीं बताऊंगा, इसका क्लास में मैंने बताया था, अगर आप भूल रहे हैं तो next questions. Interferometry is used to measure the, मैंने क्लास में ही बताया था दोस्तों, है ना। कुछ लोग तो गूगल करने लगे हैं, है ना। चलो गाइज आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चंस का, चलो नेक्स्ट क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा। हाँ, point zero two is the right answer दोस्तों, point zero two is the right answer. चलो interferometry is used to measure the, आपको बताना है interferometry is used to measure the, फटाफट सारे लोग जवाब देने की कोशिश करिएगा, है ना। तो गाइज इस क्वेश्चन का जवाब दें। बारह बजे मेरे प्यारे भाई, बारह बजे। तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर आपका फ्लैटनेस होता है। Interferometry is used to measure the, क्या जरा बताइएगा, फ्लैटनेस, फ्लैटनेस होता है मेजर करने के लिए दोस्तों, फ्लैटनेस यूज होगा दोस्तों, एक चीज याद रखें, ठीक है, फ्लैटनेस इज यूज एंड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, है ना। Universal gauge is used to measure the, बड़ा कॉमनली यूज होता है इंडस्ट्रीज में, इस क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा। Universal gauge is used to measure the, फटाफट सारे लोग क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा। और प्लीज गाइज आप लोग सेशंस को लाइक भी कर दीजिएगा, सो that एक पॉजिटिव मोटिवेशंस मिलता है जब आप लोगों की लाइक्स वगैरह ज़्यादा से ज़्यादा रहते हैं ना। चलिए मैं नहीं बताऊंगा, चलो नेक्स्ट क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा दोस्तों फटाफट। सारे लोग क्वेश्चंस का जवाब दे रहे हैं, थोड़ा सा फास्ट जवाब दीजिएगा। Universal surface gauge is used to measure the, फटाफट सारे लोग जवाब दीजिएगा। जितने क्वेश्चंस करा रहा हूं ना आज, अगर उतने भी क्वेश्चंस करोगे तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छा होगा यार, मैं आपको बता रहा हूं। तो दोस्तों यहां पे राइट आंसर एक चीज याद रखिएगा, लेआउट ऑफ वर्क और इंस्पेक्शन के लिए, इंस्पेक्शन और लेआउट को मेजर करने के लिए यूनिवर्सल सरफेस गेज का यूज किया जाता है दोस्तों, इसकी याद रखिएगा। अमित नागर ने सबसे पहले जवाब दिया, ये बड़ा अच्छा लगा कि कुछ लोग जवाब दे भी रहे हैं। तो याद रखिएगा दोस्तों, कुछ देखने में इस तरह का होता है यूनिवर्सल गेज आपका कुछ इस तरह से होता है। बेसिकली हमारा एक चीज याद रखिएगा, मशीन शॉप में कॉमनली ज्यादातर से यूज होता है ये हमारा डायमेंशन वगैरह को मेजर करने के लिए और पूरे लेआउट को मेजर करने के लिए हमारा एक प्रकार का यूज होता है। ये आपका जुगाड़ कुछ इस तरह से दिखने को मिलता है, एक चीज याद रखिएगा, है ना। तो भाई कॉमनली, काफी कॉमनली यूज्ड होता है, एक चीज याद रखिएगा, यूनिवर्सल सरफेस गेज आपका कॉमनली यूज होता है दोस्तों, एक चीज याद रखिएगा, है ना। तो चलो हाँ गौतम बीएनएस जी कह रहे हैं हमारी कंपनी में है। चलो उनतीसवां नंबर का क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा दोस्तों, बड़ा ही आसान क्वेश्चन है, आई थिंक आप लोग जवाब दे देंगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा प्लीज फास्ट। मेरे टॉपर्स, मेरी शान, मेरी जान, आप लोग क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा। इस क्वेश्चन से आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो देखते हैं किसमें कितना है दम, देखेंगे हम। और गाइस एक साथ सभी लोग, चलो इस क्वेश्चन का जवाब दे करके दिखाइए। तो इस क्वेश्चन का जवाब दे करके दिखाइएगा दोस्तों। कल से हम मशीन डिजाइन आप लोगों के लिए शुरू कर रहे हैं। मशीन डिजाइन के तीन से चार लेक्चर आप लोगों को लूंगा और इसमें हम अराउंड तीस तीस चालीस चालीस क्वेश्चंस एक एक दिन में कराने की कोशिश करेंगे। अगर आप डेढ़ सौ क्वेश्चंस मशीन डिजाइन के कर लोगे तो आपको हर एग्जामिनेशन के मशीन डिजाइन के आने वाले क्वेश्चंस आपको हो जाएंगे। तो एक बार सारे लोग थम्स अप कर दें तो फिर मशीन डिजाइन के तीस तीस चालीस चालीस क्वेश्चंस एक दिन में कराना शुरू करें। दोस्तों आप मुझे थम्स अप करिए, बहुत अच्छा कर रहे हैं आप लोग। B is the right answer. देखो भैया प्लग गेज का यूज होता है दोस्तों, एक चीज याद रखिएगा, सिलेंड्रिकल बोर को मेजर करने के लिए प्लग गेज का यूज होता है दोस्तों। फिर उसके बाद हमारा ये हमारा होता है दोस्तों, एक चीज याद रखिएगा, मास्टर गेज पिच लाइन की थिकनेस को मेजर करने के लिए। फिर उसके बाद मेरे प्यारे बच्चे ये हमारा क्या होता है, सी का five inside diameter of the tool को, गियर टूथ की गियर टूथ वर्नियर होता है दोस्तों, एक चीज याद रखिएगा, ये देखो, ठीक है। और गियर टूथ हमारा दोस्तों एक चीज याद रखिएगा इस तरह का होता है। तो ये पूरा का पूरा सेटअप है दोस्तों, है ना, फुल पीएचडी का के साथ। हाँ बिल्कुल कराएंगे दोस्तों, तुम्हारो तुम्हारो will be the machine design, एक चीज याद रखिएगा, बी का three is the right answer दोस्तों, डेफिनेटली हमारा। तो एक चीज याद रखिएगा, प्लग गेज का काम है सिलेंड्रिकल बोर को मेजर करना, मास्टर गेज का काम है दोस्तों क्या, cylindrical standard gauge, standard gauge की एक्यूरेसी मेजर करना, नाम ही है उसका मास्टर गेज। फिर उसके बाद कैलपॉट गेज क्या होता है दोस्तों जरा बताइएगा, inside diameter of the tool को मेजर करना। फिर गियर टूथ वर्नियर हमारा दोस्तों क्या होता है, पिच लाइन थिकनेस मेजर करने के लिए, पिच लाइन थिकनेस मेजर करने के लिए एक चीज याद रखिएगा दोस्तों। तो this is the very very important questions आप लोगों को मिल जाएगा। चलो अब ये भी क्वेश्चंस आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पेपर में क्वेश्चंस पूछा गया है दोस्तों, कई बार क्वेश्चंस पेपर में पूछा जाएगा। Yes, tomorrow will be the machine design segment, कल आपका मशीन डिजाइन हो रहा है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा, मुझे एक्सपेक्ट करता हूं कि सारे लोग क्वेश्चंस का जवाब दे देंगे, है ना।
चलो वाह, लेकिन सही जवाब दे दें तो जानते हैं पी बाई टू। इस क्वेश्चन का अभिमन्यु सिंह और सारे लोग जवाब दें भाई, मेरे शेर, मेरे सारे लोग जवाब दीजिएगा। सम्या अब्दुल मलिक। गाइस आज थोड़ा सा अच्छा आपको हटके क्वेश्चंस मिल रहा है क्या? आज ऐसा लग रहा है क्या कि आपको छोटे छोटे क्वेश्चंस लेकिन चैलेंजिंग क्वेश्चंस हैं, ऐसा लग रहा है क्या आप लोगों को? लेकिन मैं आपको बताऊं ये क्वेश्चंस कई बार पेपर में पूछा गया है। इसका राइट आंसर दोस्तों P by two sec theta हो जाएगा। P by two is the right answer, P by two sec theta. Wire method आपका देखो, मैं आपको यहाँ पे हटा देता हूँ अपने आप को, जैसे कि आपको पूरा का पूरा दिख जाए ये सारा चीज। देखो बेसिकली दोस्तों these are the three types wire method, one wire method, two wire method, three wire method. The method of wire method are based on the size of the wire basically. तो बेस्ट साइज जो होती है दोस्तों P by two into sec theta होती है। पी हमारा पीछे होगा, थीटा हमारा थ्रेड का एंगल होता है दोस्तों। तो इसकी जो डायमीटर होता है मेरे प्यारे एस्पिरेंट्स, एक चीज याद रखिएगा, P by two into theta, P by two into sec theta होता है। तो एक चीज याद रखने की कोशिश करिएगा दोस्तों, ठीक है। चलो ठीक है, चलो शानदार। विजय मतलब कब की बात कर रहे हैं? Twenty five, twenty four, twenty five क्या मतलब ऑफिशियल न्यूज़ है क्या बेटा विजय? बताओगे जरा, office is any official use news? मतलब मैं आपको पूछना चाहता हूं दोस्तों, अगर ऑफिशियल न्यूज़ है तो मुझे भी कंफर्म करें, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चंस, कोलिमेटर आपका क्या करता है? कोलिमेटर सिंपली क्या करता है, जरा जवाब जवाब देने की कोशिश करेगा। कब है भाई ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फोर्थ मतलब कब? दैट भी कंप्लीट करते हैं तो थोड़ा सा मुझे अच्छा लगेगा, आप लोग जवाब दें, है ना? क्या मेजर करता है जरा बताइएगा आप इसे। एक विजय प्रकाश थोड़ा सा कंफर्म करें यार मुझे भी। अच्छा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव अक्टूबर को है, ओके गुड, चलो अच्छी बात है यार, पेपर अगर हो जाए तो सही है, टाइम से हो जाए, टाइम से हो जाए तो ठीक है, है ना। तो गाइज यहाँ पे राइट आंसर मेरे प्यारे बच्चे, a source of bundles of parallel straight lines. एक collimator is a simply source of bundles of a parallel light rays. इस तरह से आपको देखो, आपको इस तरह से, ठीक है, एक चीज याद रखिएगा। तो ये हमारा auto collimator is a optical instrument for non contact measurement of the angle. They are typically used to align the components and measure the deflection of the optical and mechanical device. एक चीज याद रखिएगा, ठीक है। तो ये था। बाकी तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, चलो तो इसका राइट आंसर। बाकी क्वेश्चंस यहाँ पे कुछ हैं, आप लोग होमवर्क में कर लीजिएगा, होमवर्क में कर लीजिएगा। ये सारे क्वेश्चंस मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ, बहुत वन लाइनर काइंड ऑफ है, आपको पीडीएफ भी शेयर कर दूंगा जिससे कि आप सारी चीज़ों को देख सकते हैं। और बेसिकली आपको इसमें याद रखना है यार, है ना, कौन चीज़ क्या मेजर करता है आपको याद रखना है। अच्छा एक बात बताओ, याद रख लोगे तो भी आपका काम चल जाएगा दोस्तों, ठीक है, एक चीज़ याद रखिएगा। बाकी मैं आपको एस्पिरेंट्स बता रहा हूँ, अगर UPRVUNL का कोई अपडेट होगा तो मैं अभी आपको क्रॉस चेक करके बता के बता दूंगा दोस्तों, ठीक है। और क्या करेंगे उसके रिगार्डिंग हम आपको ये भी बता देंगे दोस्तों। आज ही UP Polytechnic Lecturer Mechanical का बैच आपका एप्लीकेशन भी स्टार्ट हुआ है, जिनको देखो ज़्यादा समय नहीं बनाऊंगा, आप इस नंबर पे फटाफट मैसेज कर दो, मुझे बस मैसेज कर देना, मैं बैच के लिंक को भेज दूंगा और आप इसको ज्वाइन करके फटाफट अपनी क्लास को शुरू कर सकते हैं। आज की जो क्लास मिस हुई है हम आपको उसका रिकॉर्डेड वीडियो प्रोवाइड करा देंगे दोस्तों, ठीक है, एक से ज़्यादा रखिएगा। बाकी आपको अगर आप चाहें तो मैकेनिकल का महापैक, सिविल का महापैक, इलेक्ट्रिकल का महापैक भी दे सकते हैं। उनतीस सौ रुपये में आपको सारे UPRVUNL का पूरा वीडियो आपको मिल जाएगा, पूरा क्लासेस मिल जाएगी, S S C JE foundation यो और बाकी आपका यूपीपीएससी का पॉलिटेक्निक टेस्ट सीरीज, ई बुक सारी चीज़ें मिल जाएगी दोस्तों, ठीक है। Thank you. हरगेज काफ़ी लेट है, ठीक है। तो अभी अगर मैं देखता हूँ क्या अपडेट है तो guys thank you for the being the part of this session. आप लोगों से मिलते हैं सात बजे अब, ठीक है। और UPRVUNL पे कोई ऐसी ऑफिशियल अपडेट होगा तो मैं तुरंत बताता हूँ आप लोगों को।